नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी इन दौर के लसूरिया में रहने वाले युवा की संदग्द परस्तती में मौत हो गई वो अपनी बहन के साथ शराब छोड़ने की दवाई लेने एक बैद के पास गया था यहां से वापस आते समय उसकी तबियत बिगरी उसे बड़ा भाई अस्पतार लेकर पहुँचा यहां रात में उसने दम तोड़ दिया पुलिस ने मामले में मर्ग कायम किया है लसूडिया पुलिस के मताबे कर बिजू खेडी में रहने वाले लाल स्थिंग 36 वाईश पुत्र सरदार सिंग की सीचल अस्पतार में मंगलवार रात उप्चार के दौरान मौत हो गई रिष्टेदार हिम्मत ने बताया कि मंगलवार सुभा करीब 9 बजे लाल सिंग और उसकी बहन रीना शराग छुडाने के लिए हात ओद रेशम केंडर से आगे खोशपर गाव में एक वैद के पास पहुँचे थे यहाँ वैद ने लाल सिंग को शराग छुडाने के लिए दवा दी दवा पीने के बाद भाई बहन बाइक से निकले करीब एक किलोमेटर दूर आने पर लाल सिंग को घबरहाट हुई और उल्टिया होने के बाद मूँ में इच्छाले हो गए बहन रीरा इस दौरान घबरा गई कुछ दिर बाइक रोककर दोनों रास्ते में बैट गए घर पहुँचा तो हुआ बेसुद घर पहुँचने पर भी लाल सिंग की हालत नहीं सुधरी उसे बड़ा भाई मांगलिया के पास एक निजी क्लिनिक लेकर पहुँचा यहाँ डॉक्टरों ने अन्य दूसरे अस्पताल ले जाने की सलहा दी लाल सिंग को सियाचार अस्पताल लेकर आया गया यहाँ रात में उसने दम तोड़ दिया लाल सिंग ट्रांस्पोर्ट पर काम करता है उसके परिवार में पतनी और दो बच्चे हैं पुलिस के मताबिक पोस्मॉटम रिपोर्ट आने के बाद ही स्तिथीस पष्ट होगी उनराने उसको दवईपिले फिर दीतें जो रापस आते समय उनको दो-छार फृटी रशब में फिर खिर लाए बहर में वहार बमस θα लेँ खिर ले गया यहां इसको मांगल fulfil गोदे ले गए मांगल लें से राश्पिटल से बहुला गया कि इसको मेरा इमास जी आपके लगते मेरा मामा हूँ